आज के करीब एक सौ पंद्रह साल पहले साल उन्नीस सौ सात में जब लियो एच बेकलैंड ने प्लास्टिक की खोज की थी, तब किसी ने यह अंदाज़ा भी नहीं लगाया था कि जो प्लास्टिक मानव समाज के लिए एक वरदान के तौर पर पेश किया जा रहा है, वहीं कभी इसके लिए अभिशाप बन जाएगा। ये प्लास्टिक अब इतना खतरनाक हो चुका है कि साल दो हज़ार उन्नीस में प्रधानमंत्री को लाल किले की प्राचीर से ये अपील करना पड़ा था कि single use plastic के उपयोग को अब ख़त्म किया जाना चाहिए। नमस्कार, आप देख रहे हैं dhyeya tv और स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास कार्यक्रम में। मैं हूं केसरी पांडे। बहुत से असंतृप्त हाइड्रोकार्बन जैसे कि एथिलीन, प्रोपेलीन के उच्च बहुलक को ही प्लास्टिक कहा जाता है। मुलायम होने के कारण इसे किसी भी आकार में आसानी से ढाला जा सकता है। निर्माण के आधार पर प्लास्टिक दो प्रकार का होता है, पहला प्राकृतिक प्लास्टिक और दूसरा कृत्रिम प्लास्टिक। प्राकृतिक प्लास्टिक एक ऐसा प्लास्टिक होता है जो गर्म करने पर मुलायम और ठंडा करने पर कठोर हो जाता है। लाख इसका एक अच्छा उदाहरण है। वहीं रासायनिक विधि से तैयार किए गए प्लास्टिक को कृत्रिम प्लास्टिक कहा जाता है। ये दो प्रकार का होता है, पहला thermoplastic और दूसरा thermosetting plastic. Thermoplastic को गर्म करने पर यह कई रूपों में बदल जाती है। पॉलीथीन, पॉलीप्रोपिलीन, पॉलीविनाइल क्लोराइड जैसे प्लास्टिक thermoplastic की कैटेगरी में आते हैं, जबकि thermosetting plastic एक ऐसी प्लास्टिक होती है जो गर्म करने पर कठोर हो जाती है, लेकिन इसे फिर से गर्म करके मुलायम नहीं बनाया जा सकता। यूरिया, फॉर्मेल्डिहाइड, पॉलीयूरेथेन जैसे प्लास्टिक thermosetting plastic की कैटेगरी में आते हैं। अब बात करते हैं single use plastic की। जैसा कि इसके नाम से ही जाहिर है कि एक बार इस्तेमाल करने के बाद इसे फेंक दिया जाता है। इसका नतीजा यह होता है कि जगह जगह आपको प्लास्टिक कचरे का अंबार देखने को मिल सकता है। एक आंकड़े के मुताबिक हर साल दुनिया में करीब तीन सौ मिलियन टन प्लास्टिक का उत्पादन होता है। प्लास्टिक कचरे के उत्पादन में दुनिया भर में भारत का पांचवा स्थान है। अब दिक्कत यह है कि ये प्लास्टिक हजारों साल तक वातावरण में यूं ही बने रहते हैं, यानी नष्ट नहीं होते हैं। साथ ही कुल उत्पादित प्लास्टिक का मात्र दस से तेरह फीसदी ही रिसाइकिल हो पाता है और उसमें भी पेट्रोलियम आधारित प्लास्टिक को रिसाइकिल करना काफ़ी मुश्किल होता है। फेंके गए प्लास्टिक ज़मीन के अंदर या नदी के जरिए समुद्र में बह जाते हैं, जहां ये छोटे छोटे कणों में टूटकर खतरनाक रसायनों में तब्दील हो जाते हैं। ये खतरनाक रसायन समुद्री जैव विविधता को नष्ट करने के साथ साथ समुद्री जीवों की जनन क्षमता को भी बुरी तरह से प्रभावित करते हैं। प्लास्टिक में एक अस्थिर प्रकृति का जैविक कार्बनिक एस्टर होता है, जिसके कारण कैंसर होने की भी संभावनाएं रहती हैं। प्लास्टिक कचरे की समस्या से निपटने के लिए सरकार द्वारा प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन नियम दो हज़ार सोलह लाया गया था। इस नियम के तहत ऐसी कंपनियां जो अपने पैकेजिंग में प्लास्टिक का इस्तेमाल करती हैं, उन्हें ही इसे नष्ट करने की भी जिम्मेदारी लेनी होगी।
साथ ही हाल ही में तमिलनाडु सरकार ने प्लास्टिक की थैलियों की जगह कपड़े की थैलियों के उपयोग को बढ़ावा देने के लिए Meendum Manjappai नामक एक अभियान शुरू किया है। गौरतलब है कि बारह अगस्त दो हज़ार इक्कीस को भारत सरकार ने नोटिफिकेशन जारी करते हुए एक जुलाई दो हज़ार बाईस से एकल उपयोग प्लास्टिक यानी सिंगल यूज प्लास्टिक पर प्रतिबंध लगाने का फैसला लिया है। इसके अलावा अभी हाल ही में बिहार सरकार ने भी एक जुलाई दो हज़ार बाईस से राज्य में सिंगल यूज प्लास्टिक के उपयोग पर प्रतिबंध लगा दिया है। इस समस्या के मद्देनज़र अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी कई कदम उठाए जा रहे हैं। उदाहरण के तौर पर कचरे के निस्तारण से जुड़ा एक अंतर्राष्ट्रीय समझौता जिसका नाम है बेसल कन्वेंशन, इसे लागू किया गया है। दरअसल मौजूदा वक्त में देश में प्लास्टिक उत्पादित करने वाले कंपनियों के प्रमाणन की कोई एजेंसी नहीं है। ऐसे में ये कंपनियां अपने सुविधानुसार मनमाने तरीके से प्लास्टिक का उत्पादन करती हैं। इसलिए विशेषज्ञों का कहना है कि अगर सिंगल यूज प्लास्टिक पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगाना है तो इन कंपनियों के उत्पादों की निगरानी और प्रमाणन की समुचित व्यवस्था करनी होगी। कचरे के प्रबंधन को लेकर भारत की सबसे बड़ी समस्या ग्रेडिंग की है, जिससे कूड़े में मौजूद वास्तविक प्लास्टिक का अनुमान लगाना मुश्किल हो जाता है। प्लास्टिक कचरे का सही अनुमान न होने के चलते इसके निस्तारण की प्रक्रिया भी प्रभावित होती है। साथ ही हमें प्लास्टिक के कुछ इको फ्रेंडली और किफ़ायती विकल्पों की भी तलाश करनी होगी, क्योंकि किफ़ायती विकल्प न होने पर लोग मजबूरी में इसे इस्तेमाल करेंगे ही करेंगे। बहरहाल किसी भी कानून या अभियान की सफलता इस बात पर निर्भर करती है कि इसमें आम जनता की भागीदारी कितनी है। इसका मतलब यह हुआ कि यह हम पर और आप पर निर्भर करता है कि हम अपनी धरती को कितना खूबसूरत और कितना सुरक्षित बनाना चाहते हैं। तो ये थी बात Meendum Manjappai और सिंगल यूज प्लास्टिक की। और अब आपके लिए आज का सवाल, आपको कमेंट करके बताना है कि आपके नज़र में इस समस्या का बेहतरीन उपाय क्या हो सकता है। इस एपिसोड में इतना ही। हम फिर मिलेंगे एक नए कार्यक्रम के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहिए और बढ़ते रहिए। नमस्कार।